Hello Esperants, यह कुछ features हैं, आप check कर सकते हैं बात करते हैं किसी भी answer को किस तरह से attempt करना चाहिए वैसे तो हर किसी का अपना-पना तरीका होता है answer को approach करने का लेकिन हम यहाँ पर एक basic approach को use करेंगे जो almost सभी के लिए suitable हो और सबसे ज़्यादा effective हो हमारी basic approach कहती है कि सबसे पहले question के context को समझना चाहिए Context मतलब वह broad area, वह broad theme जिसके उपर यह question based होते हैं इसको simple example से समझते हैं मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि explain cow तो आप जिस area में सोचेंगे वह cow होगा आप किसी और जानवर के बारे में नहीं सोचेंगे, right? यहां तक तो हमें पता चल गया कि हमें किसी दूसरे जानवर के बारे में नहीं सोचना है लेकिन cow के बारे में भी क्या सोचना है अभी भी context पूरा clear नहीं है इसलिए question के पूरे context को समझने के लिए हम उसके keyword को भी देखते हैं question के context को पूरी तरह से समझने के लिए हम उसके directive word को भी देखते हैं directive words वो words होते हैं जो उस topic के अंदर भी किस direction में सोचना है उसके लिए guide करते हैं जैसे कि हमने example लिया था explain cow इसके अंदर जो directive word है वो है explain उसके according हम cow के बारे में उसके features बता सकते हैं कि cow के 4 pair होते हैं एक पूछ होती है लेकिन वहीं अगर हमने directive word critically analyze लगा दिया तो हम same topic cow के बारे में ही different direction में सोचेंगे मतलब cow के advantages या disadvantages और इस तरह से आपने देखा कि एक ही theme होने के बावजूद दो different direction से हमने सोचा और इस तरह से आप question के पूरे context को समझ पाते हैं एक पर context को समझ लिया फिर हम अपने next step पर आते हैं जो है content को gather करना question की understanding के बाद जो भी related matter हमें मिलता है उसे हम gather करने की कोशिश करते हैं कोई भी related example, definition, stats या figures उन्हें हम या तो अपने दिमाग में रखने की कोशिश करेंगे या फिर उनको ये rough points बनाकर rough page पे लिख देंगे क्यूंकि एक बार context समझने के बाद हमारा दिमाग सभी direction से उससे related content को gather करने की कोशिश करता है और ये information raw होती है, unfiltered होती है और ऐसा भी हो सकता है कि वो totally related हमारे कोशिश की demand से ना भी हो और अगर आपने उसे directly अपने paper पे लिख दिया तो हो सकता है कि आप कोशिश की demand से deviate हो जाएं और फिर आपको marks भी accordingly मिलेंगे इसलिए उस raw information को अच्छे से present करने के लिए हम last step पर आते हैं structure किसी भी answer के अंदर तीन basic component होते ही है पहला introduction, दूसरा body और तीसरा conclusion किसी भी question के answer में introduction, body और conclusion किस तरह से लिखना है वह question to question differ करता है जिस तरह का question होता है उसी तरीके से हम लिखते हैं तीनों component दूसरा आपकी knowledge पर depend करेगा जितनी ज्यादा knowledge होगी, refined knowledge होगी उतना relevant information knowledge answers के अंदर लिखी जा सकती है और finally आपके experience पर depend करेगा कि आपने कितनी practice करी है जिसकी वज़ा से आप quickly question के demand को समझ पाते हैं और उतना ही जल्दी उसे लिख पाते हैं यह सब दीरे दीरे answer writing की practice करने से आ जाता है और इस तरह से अगर आपको question का context समझ में आ गया फिर आपको पता चल गया कि context से related मतलब question की demand से related क्या content लिखा जा सकता है आपने approach के दूसरे step के according content को gather भी कर लिया और फिर real paper पे आपने structure कर दिया तो इस तरह से आपका answer complete हो जाता है perfection की तो कोई limit नहीं है लेकिन यह approach follow करने के बाद आपको एक ऐसा answer मिलेगा जिसे examiner check करेगा तो मजबूर हो जाएगा आपको above average marks देने के लिए इसलिए हम आगे इसी approach का use करते हुए questions को deal करेंगे आज का GS1 का question देखते हैं compare and contrast the nationalism of Baal Gangadhar Tilak and Gopal Krishna Gokhale इस question को आप UPSC के syllabus the freedom struggle and its various stages के अंदर classify कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि इस तरह का question UPSC के अंदर पूछा जा सकता है जी हाँ क्योंकि similar kind of question has been asked in 2016's main exam और उस time question पूछा था highlight the differences in the approach of Subhash Chandrabos and Mahatma Gandhi in the struggle for freedom that is why we believe that this kind of question can be relevant for upcoming UPSC exam अब इस question को attempt कैसे किया जा सकता है उसकी बात करते हैं तो किसी भी answer को attempt करने से पहले जरूरी है उसका context समझना इस question के context को समझेंगे यहाँ पर broad theme जिनकी बात हो रही है वो है बाल गंगाथर तिलक और गोपाल कृष्न गोखले अब इनका comparison बताना है मतलब यह जो keyword दिया है directive word compare and contrast तो इन दौना के बीच में जो भी तरह के differences है इनकी nationalism के अंदर जो approaches इनोने use करते हैं freedom के लिए वहां हमें list out करने है इसके लिए content आपको किसी भी static part से मिल जाएगा आप book में से भी ढूँड सकते हैं बात बस यह होगी कि उन दौना के बारे में पढ़ कर अपने खुद analytical mind से सोच के जो भी differences आप बना सकते हैं वो लिखें इस तरह context को समझने के बाद और content के मिल जाने के बाद structure को बनाना easy हो जाता है तो introduction के अंतर दौनों के बारे में brief introduction दे सकते हैं और फिर main body में जो main demand है उसे आप mention कर सकते हैं अब इसको करने के कई तरीके हो सकते हैं आप table format भी बना सकते हैं differences को point wise लिख सकते हैं या फिर आपका अच्छा experience है तो आप direct paragraph में भी लिख सकते हैं और फिर finally आप conclude कर देंगे उन दोना के significant contribution को बता का है या आप कई तरीके से कर सकते हैं इस तरह से आपका या answer complete हो जाता है इसे करने की कोशिश करिए modern Indian history का part है ये आप इसे easily attempt कर सकते हैं I hope आप सभी ने अपना answer लिखा होगा तो answer की कुछ hints देख लेते हैं जो answer के अंदर लिखी जा सकती हैं ये hints exhaustive नहीं है मतलब ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपको सारी की सारी चीजें as it is same to same लिखना हो तो इन hints को आप direction की तरह use करें जिससे आप अंदाजा लगा सकें कि कौन सी चीजे relevant है लिखना और कौन सी चीजे relevant नहीं है चलिए आगे देखते हैं तो हमने ये question discuss किया था इसके अंदर दो freedom fighter की बात हो रही थी और उन दोना की approaches को compare करना था introduction तो आप कैसे भी इसका शुरू कर सकते हैं इन दोनों के बारे में बता कर कर सकते हैं काफी बड़े Indian freedom fighter रहे हैं हमारे Indian national struggle में interesting बात ये है कि दोनों के school of thoughts different थे जहां तिलक extremist थे वहीं गोखले moderates है अब आप इस question के answer को कैसे भी structure कर सकते हैं अपने convenient के साब से आपकी knowledge अगर ज्यादा refined होगी तो आप इनको directly compare कर सकते हैं table format में एक side एक personality का नाम लिखकर उनके बारे में list out कर देना उनकी approaches और दूसरी तरफ दूसरी personality को लिखकर उनकी बातों को उनकी approaches को list out करना तो देखते हैं question के demand के according क्या क्या information हम यहाँ पर लिख सकते हैं तिलक के बारे में जानते हैं वह स्वराज के बहुत strong supporter रहे हैं स्वराज मतलब complete independence इसलिए फिर उन्होंने स्वदेशी movement के अंदर actively participate किया और उस movement को throughout India में spread करना चाहते थे केशरी नाम का एक newspaper आता था उसको edit करते थे मराथी में होता था और दूसरा English में M-A-H-R-A-T-T-A नाम के newspaper को भी edit करते थे या English में होता था फिर nationalism को install करने के लिए कौन सी approach का वो use करते थे जो festival होते थे शिवाजी, गनेश उत्सव, especially महरास्टर में बनाया जाता था तो उन festival के through वो common public के अंदर nationalism की भावना को install करते थे और वो Hindu और Muslim unity के अंदर believe करते थे और इसी वज़ा से Lucknow pact 1916 में जो हुआ था उसके लिए वार responsible थे अब बात करते हैं अपने दूसरे freedom fighter की गोकले, he was the political guru of Gandhi and Jannah उन्होंने अपनी official powers को use किया, parliament floor को British की ही policies और budget को oppose करने के लिए use किया उन्होंने servants of India society को start किया, जिससे की masses, मतलब बहुत सारे लोगों को educate किया जा सके क्योंकि वो moderate थे, इसलिए independence, complete independence उनके agenda में नहीं था और फिर agenda में क्या था, कि जो अभी की situation थी उस time, जो उनके सामने दिख रही थी उनको improve करना reforms लाकर और Indians का जो भी government bodies थी, उनके अंदर participation को increase करवाना वह social reforms वाले area में भी बहुत ज़्यादा active रहे इस statement को approve करने के लिए हम बता सकते हैं, जो age of consent bill था, वह उसके लिए बहुत ज़्यादा strongly support करते थे आपको age of consent bill के बारे में पता होगा, इस bill के तहट इसको briefly बताएं तो कह सकते हैं, इस bill के अंदर female के साथ physical relation बनाने के लिए consent की age 10 से 12 करने का provision था, जिसे गोखले strongly support करते थे अब यहाँ पर ideological difference कहाँ पर आता है कि तिलक इस चीज़ को बिलकुल support नहीं करते थे बात यह नहीं है कि उन्हें इस बात से दिक्कती के दस age ही होनी चाहिए ideological difference यहाँ पर था कि क्यों British Indian relation के अंदर हस्तचेप कर रहे हैं, क्यों interfere कर रहे हैं उन्हें इस तरह के law लाने का कोई हक ही नहीं है इस तरह हम देख सकते हैं दोनों के ideological differences, social reforms के regarding उभर कर आ रहे हैं आप फिर conclusion कैसे भी दे सकते हैं, आप इनकी contribution को बता सकते हैं, साथ में मिलकर जो हुए थे या फिर आप इनकी ideological differences के कारण क्या हुआ आगे उसके बारे में बता सकते हैं For example, आपको पता होगा Indian National Congress जो 1906 और 1907 में हुई उनके अंदर तिलक का nomination था लेकिन Gokli ने oppose किया और उसका result हुआ कि Congress split हो गई At last हम यह कह सकते हैं कि दोनों different school of thought से belong करते थे लेकिन उनका जो objective था वो एक था common था अपनी motherland के लिए, अपनी जनबूमी के लिए और अपने लोगों के लिए उनका welfare करना इस तरह से आप इन hints को use करकर एक answer तयार कर सकते हैं I hope आपको यहां तक समझ में आया होगा Finally बात करते हैं कि ऐसा कौन सा x factor होता है ऐसे candidate के बीच जिसकी knowledge, topper की knowledge के equally होती है पर फिर भी उसे topper से कम marks मिलते हैं Almost किसी भी topper की copy अगर आप उठाएंगे तो उसके अंदर कुछ चीज़े common दिखाई पड़ेंगे पहला जितना भी possible हो उतना ये point में बना कर answer देते हैं Keywords के नीचे underline करते हैं जिससे की examiner की attention directly उन keywords पे जाए तीसरा answer के अंदर visibility बनी रहे उसके लिए short paragraphs बनाते हैं 5 to 6 lines के depends on individual handwriting जितना possible हो वहाँ पे flow charts, diagram, map लगाने की कोशिश करते हैं और इस तरह से एक X-factor answer के अंदर आ जाता है और उनकी copy दूसरों की copy से अलग दिखाई पड़ती है आप भी इन बातों का ध्यान रखिए daily answer writing करते रहे हैं जिससे की ये सारी चीजें आपकी आदत में आ जाएं इतना ही इस वीडियो में keep writing, all the best, see you in the next video